बच्चो आज आपका सच्जिक है आलफाबेट उसमें आपको आलफाबेट की बूक लेनी है इस बूक में आपको पेज नमबर 46 ओपन करना है बच्चो वहाँ पे आप में कौनसा लेटर दिया है यह कौनसा लेटर है बच्चो यह स्पेलिंग में से हमें कौनसा लेटर फाइंड करना है बच्चो तो यह फॉस्ट है क्वेल्ट तो इसमें क्यू कहाँ पर है बच्चो फर्स्ट तो उसपर सरकल ड्रो करना है फिर नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट है क्वील तो उसमें क्यूँ है फर्स्ट तो उसपर सरकल ड्रो करना है बच्चो फिर नेक्स्ट है क्वील तो क्वील में क्यूँ फर्स्ट है तो उसपर सरकल ड्रो करेंगे हम बच्चो और फिर है Quokka तो उस पर Circle Ro करेंगे हम तो हमें इस में से कौन से लेटर Find करने थे बच्चो Q अब हम next space देखते हैं next space में हमें क्या दिया है बच्चो Please write the letter Q using your pencil बच्चो आप सब मेरे साथ pencil लेकर ready हो जाएए हमें यहाँ पर कौन सा लेटर लिखना है बच्चो Q लेटर लिखना है तो आप सब भी मेरे साथ pencil लेकर ready हो जाए तो Q आपको कैसे लिखना है बच्चो वो तो आप सब को आ गया होगा हमने सबसे पहले big square वाली notebook में लिखा फिर हमने my skill book में लिखा और अब हम लिखने वाले हैं alphabet की book में तो सबसे पहले आपको red line से start करके blue line तक इस तरह से circle करना है और फिर यहां से यहां तक एक slanting line करनी है बच्चो तो कौन सा letter बनेगा Q for quail Q for quail इस तरह से आपको बोलते हुए मेरे साथ यह letter लिखना है बच्चो ताकि हमें यह letter याद रहे जाए Q for quail Q पर से दूसरे कौन से वर्स बनते हैं बच्चो Q for queen Q for quilt Q for quail Q for koca यह सारे वर्स भी बनते हैं बच्चो तो भी हम कौन सा letter लिख रहे हैं बच्चो Q for queen Q for quilt देखो बच्चो मैंने आपको यह five line में लिख कर बताया है से मुसी तरक के आपको बाकी की जो five line है वो आपको homework में complete करनी है बच्चो अब हम next देखते है Please circle only letter Q on the quilt हमें यहां पर यह quilt दिया है उस पर हमें कौन से letter पर circle लो करना है बच्चो Q letter पर तो एक quilt में से हमें Q letter find करके उस पर circle लो करना है बच्चो तो first line में हम देखते है Q कहा पर है यह रहा तो उस पर circle लो करना है और फिर दूसरा Q है यहाँ पर तो उस पर circle करना है फिर second line देखते है इसमें Q है यहाँ पर तो उस पर circle करना है फिर हम third line देखते है इसमें Q है first तो उस पर circle करना है फिर हम उसके बाद की fourth line देखते है उसमें Q हमें last पर दिया है तो उस पर circle ड्रोव करना है फिर fifth line देखते हैं उसमें Q है यहाँ पर तो उस पर circle ड्रोव करना है और last में है Q यहाँ पर तो उस पर circle ड्रोव करना है बच्चो इस तरह सहमें quilt में से Q find करके उस पर circle ड्रोव करना था अब हम next page देखते हैं next page पर हमें कौन सा letter दिया है the letter G ये कौन सा letter है बच्चो G G for got G for got नीचे देखते हैं हम please find and circle the letter G हमें कौन से letter पर circle करना है बच्चो G letter पर तो first है grass तो grass में G कहाँ पर है ये रहा तो उसपर circle करना है फिल next देखते हैं next है girl girl में G है first उत्तर circle करना है फिल next है grabs तो grabs में G कहाँ पर है बच्चो first तो उसपर circle करना है और last है glass तो glass में G है first उसपर circle करना है बच्चो अब next page देखते हैं next page में हमें कौन सा लेटर लिखना है बच्चो please write the letter G using your pencil हमें यहाँ पर G लेटर लिखना है बच्चो तो सबसे पहले इस तरह से आपको कव करना है उपर तक फिर ये blue line में slipping line करनी है एक छोटी और फिर यहाँ से joint standing line करनी है तो कौन सा लेटर बनेगा बच्चो G for God आप सबको भी मेरे साथ लिखते जाना है बच्चो G for God G for God इस तरह से आपको बोलते हुए लिखना है बच्चो ये कौन सा लेटर लिख रहे है है हम बच्चो G for God G for से दूसरे कौन से वर्स बनते हैं बच्चो ये अभी अभी देखा G पड़ से ग्रास G पड़ से गर्ल G for grabs G for glass G for get G for gun G for gift ये सारे वर्स भी बनते हैं बच्चो तब भी हम कौन सा लेटर लिख रहे है G for God आपको भी मेरे साथ लिखते जाना है बच्चो देखो बच्चो मैंने यहां पर ठीक लिकर कम्प्लीट कर दिया मैंने आपको फाइल लाइन में लिकर बताया है सेम उसी तरह से आपको बाकी की जो फाइल लाइन है वो आपको होमवर्क में कम्प्लीट करनी है अब हम नेक्ष देखते है बच्चो इसमें आपको क्या करना है तो यहां पर हमें जो पिक्चर के स्पेलिंग जी पर से स्टार्ट होते है उस पर सर्कल ड्रो करना है बच्चो तो यह किसका पिक्चर है बच्चो गल तो गल का स्पेलिंग जी पर से स्टार्ट होता है तो हमें गल पर सर्कल ड्रो करना है फिर नेक्स्ट है गेट तो गेट भी जी पर से स्टार्ट होता है तो उस पर भी हमें सर्कल ड्रो करना है फिर है कार तो उसका स्पेलिंग तो सी पर से स्टार्ट होता है हमें तो सी जी पर से स्टार्ट होते है उस पर ही सर्कल ड्रो करने है फिर है drum ये तो D पर से start होता है तो हमें उस पर circle draw नहीं करना है फिर है glass तो उसका spelling D पर से start होता है तो हम उस पर circle draw करेंगे फिर है grabs तो हमें grabs पर circle draw करना है बचो फिर है ball तो ball का spelling तब भी पर से start होता है उस पर circle draw नहीं करना है और फिर है gift गीफ्ट का spelling G पर से start होता है तो हमें उस पर भी circle draw करना है बच्चो तो देखो बच्चो इस तरह से G पर से जो spelling start होते है उस पर हमें circle draw करना है तो आज हमने कौन से दो लेटर लिखे बच्चों फर्स लेटर था क्यू फोर क्वैर और दिसरा लेटर था जी फोर गोट तो बच्चों ये दोनों लेटर आपको आफ़ाबेट की बुप में लिख कर अच्छी तरह से लान करना है अब हम नेक्स वीडियो में मिलेंगे